कर्म भूमि की इस दुनिया में श्रम सभी को करना है। भगवान सिर्फ लकीरें देता है, रंग तो हमें ही भरना है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इस वर्ष 2022 के आखिरी माह दिसंबर माह के बारे में। कुंभ राशि के जातकों के लिए ये महीना यानी कि इस वर्ष का आखिरी महीना आपको क्या कुछ खास देकर जाएगा, ग्रहों की स्थिति आपके लिए किस तरह के योग बनाएगी, वर्ष का ये अंतिम महीना आपके लिए अच्छा होगा या अनुकूल होगा या बहुत अच्छा होगा या फिर आपके लिए कई मुसीबतें खड़ी करेगा। सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। एक छोटा सा निवेदन और है, अगर आपने अभी तक हमारे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो देखिए, दिसंबर महीने की हम बात कर रहे हैं, वर्ष का आखिरी महीना है और मन में कहीं ना कहीं ये बात होती है कि ये वर्ष जाते जाते कुछ तो ऐसा देकर जाए जो आपके लिए यादगार बन जाए। तो इस महीने में हम सबसे पहले कार्य क्षेत्र के बारे में जानेंगे कि कार्य क्षेत्र आपका कैसा रहेगा। तो देखिए, शुरुआती दौर में आपका जो दसवां भाव है, जो कर्म भाव है, वहां तीन ग्रह उपस्थित होंगे, सूर्य, बुध और शुक्र, यानी त्रिग्रही योग आपके लिए बना रहेगा। अब दसम भाव में जो ये तीन ग्रहों की स्थिति है ये बहुत ही ज्यादा शुभ है। ये जब से ये तीन ग्रह एक साथ होंगे तब से आपके लिए उत्तम रहेगा। इसके साथ एक मंगल की जो दृष्टि है वो भी आपके लिए बड़ी अच्छी है। मंगल की दृष्टि होने से भी आपका कार्य क्षेत्र में रुतबा बढ़ेगा। इस महीने की शुरुआत से आपके मन में बड़ी सुख की भावना रहेगी। अपने काम की वजह से आप देखेंगे कि आपका जो कामकाज है ना उसमें बढ़ोतरी आपको दिखाई देगी। कुछ जो नए प्रोजेक्ट आपके हाथ में सौंपे जा सकती हैं, यानी आप अगर सोच रहे हो कि इस महीने कुछ तो ऐसा हो तो वाकई में यकीनन आपके लिए इस महीने में ऐसी स्थितियां बनने वाली है। ऐसे प्रोजेक्ट आपको मिलेंगे जिन्हें अगर आप पूरा करते हैं, सही समय पर आप उसे पूरा करेंगे तो आपके लिए ये जो समय होगा वाकई में काबिले तारीफ रहेगा। तो आपको बस खूब लगन और मेहनत के साथ काम करना है। आपकी आपके कार्य क्षेत्र में स्थिति बहुत बढ़िया रहेगी और आपको अपनी कार्यकुशलता दिखाने का मौका भी मिलेगा। अब पहले ही सप्ताह में, दिसंबर माह के पहले ही सप्ताह में बुध देव का और शुक्र दोनों का ही राशि परिवर्तन हो जाएगा। अब दोनों का राशि परिवर्तन होगा कहाँ? लाभ भाव में, एकादश भाव में प्रवेश करेंगे।
और तब सूर्य और मंगल का प्रभाव दसम भाव को पूर्ण रूप से प्रभावित करेगा, क्योंकि दसम भाव से यहाँ शुक्र निकल जाएंगे और बुध भी निकल जाएंगे। और तब जो है यहाँ पूर्ण प्रभाव जो है सूर्य और मंगल का रहेगा दसम भाव पर, क्योंकि दसवें भाव में मंगल तो सूर्य तो बैठे ही हैं और मंगल अपनी दृष्टि डाल रहे हैं। तो स्थिति में क्या होगा, ये स्थिति आपके लिए बड़ी जबरदस्त रहेगी। तो तीन और पांच तारीख को ये परिवर्तन है। ये स्थिति आपको क्या करेगी, ये स्थिति आपके कार्य क्षेत्र में आपको पदोन्नति मिलने के आसार बनाएगी, बहुत प्रबल संकेत बनाएगी। और अगर आप सरकारी क्षेत्र से जुड़े हैं तब ये स्थिति आपको और भी अधिक बुलंद बना देगी। आप कह सकते हैं किस्मत बुलंद हो जाएगी आपकी, और अपने काम के ही जरिए होगी। ऐसा नहीं कि उसमें आपका भाग्य बहुत सपोर्ट करेगा, नहीं, आप ऐसे कार्य करेंगे कि आपकी स्थितियां बुलंद रहेंगी। आप अपनी नौकरी को पूरी तरह से ईमानदार होकर निभाएंगे और आपको जो परिणाम मिलेंगे बड़े ही सुविधाजनक मिलेंगे, बहुत अच्छे मिलेंगे। अब बात आ जाती है व्यापारियों की। तो व्यापारी थोड़ी सी सतर्कता के साथ आगे बढ़ें शुरुआती दौर में, क्योंकि चौथे भाव में जो वक्री है, मंगल है की दृष्टि है, वो सप्तम भाव पर रहेगी। और सप्तम भाव कौन सा है? व्यापार का भाव है। तब आपके लिए थोड़ी सी जो उतार चढ़ाव की स्थिति हो सकती है, लेकिन घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप हर एक स्थिति से ऊपर जा सकते हैं। बस छोटी छोटी सी चीजें ध्यान रखनी है कि जब भी आप कोई बड़ा निर्णय अपने व्यापार को लेकर लें या फिर कोई बड़ा काम अगर आप हाथ लें तो उसे धीरे धीरे कोशिश करने की कोशिश करें, यानी धीरे धीरे करें उसको, क्योंकि मंगल का जो वक्री प्रभाव है उससे बचा जा सकता है और आपको अच्छी उन्नति भी मिल सकती है। उसके लिए मंगल के उपाय करें जो मैं आपको वीडियो के अंत में बताऊंगी। यदि आप अपने जीवन साथी के नाम से कोई कार्य करते हैं, बहुत से लोग होते हैं अपने जीवन साथी के नाम से रजिस्टर करा लेते हैं काम को, या फिर उनके नाम से अपने कार्य की शुरुआत करते हैं, या फिर आप उनके साथ साझेदारी में कार्य करते हैं, यानी आप हस्बैंड वाइफ दोनों मिलकर काम करते हैं, तब आपके लिए इस महीने में आपको ऊपर उठने से कोई नहीं रोक सकता। ये महीना आपको जबरदस्त सफलता देने वाला होगा, क्योंकि आपके हाथ कोई बड़ा ऑर्डर लग सकता है जिससे आपके व्यापार में उन्नति होगी। तो बहुत अच्छा समय है, इस महीने का लाभ आपको जबरदस्त तरीके से मिलेगा। तो कहने का पूरा जो एक चीज आप ये समझे कि आपको प्रयास करने हैं, आपको मेहनत करनी है, अपने काम पर आपको भरोसा करना है, जो आपके लिए बुलंद स्थितियों को निर्मित कर देगा। अब अगर हम देखें कि आपकी आर्थिक स्थिति कैसी होगी, तो देखिए 16 तारीख को सूर्य एकादश भाव में आ जाएंगे। एकादश भाव में सूर्य के आते ही आर्थिक स्थिति में बड़ी तेजी से उछाल आएगा, जो आपको आर्थिक तौर पर मजबूती दिलाने वाला होगा। और क्या रहेगा, मंगल ग्रह की दृष्टि भी एकादश भाव पर आ जाएगी। और एकादश भाव पर आएगी तो आपको प्रॉपर्टी से भी धन लाभ के योग बनेंगे। यदि आपकी प्रॉपर्टी किराए पर चढ़ाना चाहते हैं, किराए पर से उतरी हुई है और किराए पे आप चढ़ा नहीं पा रहे हैं बड़ी मुश्किल से, तो आपकी ये इच्छा पूरी होगी। इस दौरान आपको फायदा होगा। या फिर आप कोई प्रॉपर्टी बेचना चाह रहे थे तो आपकी प्रॉपर्टी बिकेगी, आप जबरदस्त धन कमा पाएंगे और आपकी ये इच्छा भी पूरी हो जाएगी। तो आप कह सकते हैं कि आपकी जो आर्थिक स्थिति है बहुत स्ट्रांग होने वाली है। नौकरी कर रहे जातकों के लिए भी पदोन्नति मिलने से उनके वेतन में वृद्धि होने का संकेत बना हुआ है। आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेगी इस महीने में आपकी। सूर्य के प्रभाव के कारण सरकारी क्षेत्र से भी लाभ के योग बने हुए हैं। महीने की शुरुआत में जो पहला सप्ताह होगा सिर्फ वो थोड़ा आप सब कम, आपको कमजोर दिख सकता है, छोटी मोटी चुनौतियां आ सकती हैं और खर्चा हो सकता है, लेकिन बहुत अच्छे योग बनने शुरू हो जाएंगे पांच तारीख से ही। जैसे ही पांच दिसंबर को शुक्र आपके एकादश भाव में आएंगे, अचानक से आमदनी बढ़नी शुरू हो जाएगी। दुकानदारी करते हैं तो दुकान में जबरदस्त काम शुरू हो जाएगा और धीरे धीरे ऐसी आमदनी बढ़ी बढ़नी शुरू होगी कि खर्चे आपके कम हो जाएंगे और आमदनी की तरफ ज्यादा अच्छा रहेगा, जो आपको सुकून देने वाला होगा। और मध्य माह के बाद तो स्थितियां एकदम से पलट जाएंगी। तो आप कह सकते हैं ये महीना धन के मामले में, ये महीना करियर के मामले में, ये महीना व्यापार के मामले में आपके लिए जबरदस्त लाभ देगा। इसीलिए मैंने टाइटल दिया कि बुलंद होने वाली है आपकी किस्मत, बुलंद होने वाले हैं आपकी किस्मत के ताले। तो देखिए ये महीना आपको वो खुशी देकर जाएगा जिसकी आप कल्पना करते हैं, जिसकी आप चाह रखते हैं और जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। बस उपाय मैं आपके लिए बता देती हूँ, उपाय आपको क्या करने हैं। एक तो आपको शनिवार के दिन कोई भी दिव्यांग व्यक्ति मिलता है उसको भोजन जरूर कराएं, तो ये एक बहुत बड़ा उपाय होता है। कुंभ राशि के जातकों को हमेशा इस चीज का ध्यान रखना चाहिए। कोई अगर आपको दिव्यांग व्यक्ति मिले तो उसको खाने की चीज आप जरूर दें। मंगलवार और शनिवार इन दोनों ही दिनों में से किसी भी दिन आप एक चीज शुरू कर सकते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ करना, जो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ये दो उपाय आप कर लें, ये महीना आपको खुश करके जाएगा और नए वर्ष की शुरुआत अच्छी करके जाएगा। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।